कर दो को हैं मेंने कई ज्यादा न्यू ड्राइवर्स को देखा है जब गाड़ी चलाते हूंकि गाड़ी जब गेर चेंज करती है तो जट्रिक्स लेती है जट्क्स अ यह वह क्यों लेती है क्या कारण हो उसके लेने के और उसको प्रिवेंट कैसे करना है ठीक है वह आज जो एक जटका आता एकदम से इसको कहते हैं जक्स जक्स वो आते हैं क्योंकि आपकी जो गेर्स है वो मिसमैच रहते हैं जक्स जक्स को कैसे हटाना है उसके बारे में बात करते हैं ज़िए गाड़ी को एक साइट पर रोकता हूं यहां रोक ली अब को क्या करना है टाइम टू टाइम अपनी गाड़ी के गेर्स शिफ्ट करने हैं जैसे उठाया कोई जर्क नहीं आया शेकिंड डाला क्लच से पैर हटाके उसके बाद रेज देनी है अगर करोगे कि क्लच दबा हुआ है और उसके बाद रेज देके एंड देन आप अगर क्लच को छोड़ोगे कैसे कह रहा हूं यह जर्किंड यह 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 जर्किंग जाएंगी अगर आप क्लच के साथ ही ड्राइब करते रहोगे तो bizco तो अगर यह जर्किंड नहीं चाहते हो तो उससे अच्छा है कि जब आपके डियर्स करने का टाइम आए यह असी टाइम पर अपने गेर्स को शिफ्ट करें कि क्लच से पैरट आया एंड रेज दी ऐसे करोगे जर्ट नहीं लगेगा और यह सिच्वेशन को समझना पड़ता है कि अब क्या हमारी जर्ट लग सकती है कि नहीं अब जैसे मेरे पीछे बाइक थी उसके पीछे कार थी में को थोड़ी सी रेज ज्यादा देनी पड़ी जिस सेकेंड डाल देता जक लगता ही लगता इससे अच्छा था क्लच दबाया गाड़ी थोड़ी सी स्लो हुई मतलब 22 21 पर आई सेकेंड डाल दिया क्लच से पैर हटाया एंड देन रेज दी मजाल है कि आपके गाड़ी पे कोई किसी टाइप का जक आयेगा अगर कोई हाँ गेर्स की वज़ा से तो तो वो बिल्कुल नहीं आने वाले वो मैं कहा अगर आप ट्यूटर भी हायर करोगे कि यह में कुछ सिखा देंगे तो भी वो यह चीज आपको नहीं सिखा पाएंगे कि हां भाई जक्स कैसे हटाने है गाड़ी में से तो अगर आपकी गाड़ी जक काम कर लो सो बैटर रहने वाला है यह काम करोगे बेस्ट रहेगा गाड़ीयं गाड़ीयं थी तो बैटर था अगसी लें तो यह इगो नी रखनी के हां भई मैं चला रहूंना कर ले आया थे तुम बैब कर लो ऐसे एनिवेस तो भई यह चीज आती है कि आपको बहुत सी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है एंड जरकिंग्स में यही ची सो कोई फाइदा नहीं है सिंपल सिंपल भाशा में कहूं दो तरीके हैं गाड़ी को जग से हटाने की एक ही है मोस्तली वह क्या है दुबारा बता देता हूं वीडियो बाइंड अप कर देते हैं तक कि आपको पता लग जाए दो ही है तो एक क्या है के अब मैंने अगर सेकिंड में शिफ्ट करना है रेज दी स्पीड आ गई एक एक क्लच छोड़के पैर नीचे करके रेज देने और दूसरा क्या रहने वाला है इसमें भी सेम फस्ट गया डाला क्या रेज दी सेकिंड गयर जिता जिता क्लच उठारे उत्ता रेज को दबाई जाना है मतलब ऐसे फुट मूवमेंट हो नीच चाहिए जो फस्ट प्रोसेस है आपका उसमें क्या होता है गयर चेंज किया यह रेज है रेज पे से पैर हटाया हुए यह क्लच है ठीक है जो क्लच छोड़ने उसके बावर एस्ट बानिएं जो सेकिंड मैंने किया उसमें ऐसे की जिता जिता फार उत्ती रेज देनी सिंकिंग रहनी चाहिए बहुत अच्छी वाली यह यह वाली सिंकिंग रहनी चाहिए और हाँ चोटे-मोटे अगर यह जक्स करती भी है तो कोई तो कईयों में किसी कारण लगते हैं कईयों में बिना फालतू लगते हैं तो यह चीज निया कि आपके से गेर्स मिस्मैच हो रहे हैं लेकिन हो सकता है कि कई और कोई और भी कारण हो कोई आपका पेट्रोल कम है तब जग करेगी यह कुछ करेगी इसी रहे चैनल सब्सक्राइब करते हैं यह वीडियो को लाइक करते हैं मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक कि यह बाए बाए